आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी कंडवाल और News तक में आज इस वक्त हम लाइव जब आपके साथ जुड़ रहे हैं तो आपको अंतिम चरण में जो हाई प्रोफाइल सीटें दाव पर हैं उनके बारे में हम बताने के लिए इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं। देखिए, आज के चुनाव की जो सबसे बड़ी सुर्खी है, सबसे बड़ी जो केंद्र में सीट है वो है प्रधानमंत्री की सीट वाराणसी। और आखिरी चरण में वाराणसी पर मतदान हो रहा है और इसे लेकर प्रधानमंत्री वाराणसी से, क्योंकि पहले भी चुने गए 2014 में और 2019 में एक बार फिर से मैदान में है, लेकिन सीधे सीधे ये कहना गलत नहीं होगा कि एक तरफा मुकाबला यहाँ पर इस बार प्रधानमंत्री मोदी के लिए है, क्योंकि कांग्रेस ने अजय राय को मैदान में उतारा है तो वहीं गठबंधन से शालिनी यादव मैदान में है। हालांकि बीच में आपको याद होगा तेज, जिस तरह से तेज बहादुर आए थे मैदान में, लेकिन उनका नॉमिनेशन रद्द हो गया। पर दिलचस्प ये देखना है कि अजय राय जो कि कांग्रेस पार्टी से हैं वो तीसरे नंबर पर रहे थे 2014 के दौरान और दूसरे नंबर पर रहे थे अरविंद केजरीवाल, जिन्होंने पीएम को चुनौती देने की ठानी थी, जो उस वक्त बीजेपी के उम्मीदवार थे। लेकिन प्रधानमंत्री ने पाँच लाख अस्सी हजार से भी ज्यादा वोट जो है हासिल किए और अरविंद केजरीवाल दो लाख के आसपास वोटों पर ही सिमट गए थे। तो एक जीत का एक बड़ा मार्जिन था। और काशी अपने आप में जिस तरह से हिंदुत्व से लेकर कला, संस्कृति और तमाम जो रंग हैं उसके अपने में समेटे हुए हैं, तो एक विशेष स्थान काशी अपने आप में रखती है। लेकिन अब इस बार देखना यह है कि प्रधानमंत्री वहां पर कितने बड़े मार्जिन से जीतते हैं, क्योंकि रोड शो याद होगा आपको नामांकन के समय का, ऐसा जबरदस्त रोड शो था जिसमें ऐसी भीड़ उमड़ी थी कि काशीवासी तो गदगद थे ही, और उनका यह कहना था कि इस बार हमें प्रधानमंत्री को और भी ज्यादा वोटों से चुनकर संसद में भेजना है। लेकिन प्रियंका गांधी भी रोड शो के लिए पहुंची थी अजय राय के लिए, जो कि तीसरे नंबर पर रहे थे, और उन्होंने भी तालियां ठोकी कि यहाँ से हम जीत दर्ज कर रहे हैं, उन्हें चुनौती दे रहे हैं। लेकिन फिर आप इस बात को भी नहीं भुला सकते कि कांग्रेस पार्टी के ही जो आ, समर्थक हैं या जो उनके कार्यकर्ता हैं वो ये मांग कर रहे थे कि प्रियंका गांधी वाराणसी से चुनाव लड़ जाएं प्रधानमंत्री के खिलाफ। तो ये एक ऐसी लड़ाई होती जिसे हम कहते हैं क्लैश ऑफ टाइटन्स, कि जिसे देखने में मीडिया की तो दिलचस्पी होती ही, लेकिन बाकी लोगों की भी होती। लेकिन शायद ये एहसास कांग्रेस पार्टी को था कि ये एक बहुत अच्छी और समझदार फाइट नहीं होगी अगर प्रियंका गांधी को पहली बार संसद की लड़ाई के मैदान में उतारना है तो। लेकिन खैर, ये तो बात हुई कि किस तरह से प्रत्याशियों का जो पूरा समीकरण है वो यहाँ पर है। लेकिन अब देखना ये भी दिलचस्प होगा कि जो विकास कार्य जिनका दावा बीजेपी करती है उसके मद्देनजर वोट जो है वो कितनी बड़ी संख्या में प्रधानमंत्री को मिलता है। केदारनाथ के दर्शन कल प्रधानमंत्री करके आए, वहां पर रात भर गुफा में साधना में लीन भी रहे। आज बद्रीनाथ पहुंचे हैं।
टीएमसी ने शिकायत भी की है चुनाव आयोग में और विपक्ष भी निशाना ये कहते हुए साध रहा है कि प्रधानमंत्री जब इस तरह की साधना में लीन है और वो भी उस समय में आचार संहिता जब लागू है, 48 घंटे से पहले पहले प्रचार बंद हो जाता है, तो ये भी एक तरह का प्रचार है जो वोटों को प्रभावित कर सकता है। अब देखना होगा चुनाव आयोग इस पर किस तरह की राय रखता है और इस पर क्या एक्शन लेता है। लेकिन आइए अब रुख करते हैं अगली सीट का, हाई प्रोफाइल सीट गोरखपुर की भी। जब हम वाराणसी की बात कर रहे थे तो देखिए दिलचस्प ये भी है कि 2014 में जब प्रधानमंत्री मोदी का कैंडिडेचर वाराणसी से अनाउंस हुआ तो जो पूर्वांचल का ये बेल्ट था, यहाँ पर सभी जगह पर बीजेपी ने अच्छा प्रदर्शन किया अपने पिछले प्रदर्शनों के हिसाब से। और गोरखपुर तो बीजेपी का गढ़ रही है, वहाँ से 5 बार सांसद रहे हैं, मतलब 25 साल तक तो योगी आदित्यनाथ के पास ही वो इलाका रहा। अब दिलचस्प इसलिए भी कि इस बार मैदान में यहाँ से बीजेपी से रवि किशन हैं और रामभुआल निषाद समाजवादी पार्टी से हैं। रवि किशन अपने आप में एक स्टार वैल्यू रखते हैं, पूर्वांचल के जो लोग हैं उन पर अपनी छाप छोड़ते हैं, पसंद किए जाते हैं अपनी एक्टिंग के लिए, कला क्षेत्र में जो उन्होंने काम किया। लेकिन पॉलिटिशियन किस तरह के साबित होंगे ये दूसरा सवाल है। लेकिन फिर इसी सवाल का जवाब कई लोग ये कहते हुए देते हैं कि 2014 में जब मोदी लहर थी तो कई ऐसे प्रत्याशी जिनका कोई राजनीतिक बैकग्राउंड नहीं है उन्होंने जीत दर्ज की थी, तो उसी लिहाज से रवि किशन तो सिर्फ वहां से कैंडिडेट हैं, लेकिन वोटिंग हो रही है प्रधानमंत्री मोदी के नाम पर। लेकिन गोरखपुर इलाका है योगी आदित्यनाथ का, जो कि सूबे में मुख्यमंत्री हैं, हालांकि उपचुनाव हार गए थे उन्हीं के प्रत्याशी, तो इसको ये कहते हुए देखा गया कि ये हार प्रत्याशी की नहीं बल्कि मुख्यमंत्री की हार है। तो इस बार पूरा का पूरा दामोदार जो है, दारोमदार जो है वो योगी आदित्यनाथ के ऊपर है कि प्रत्याशी जो रवि किशन है वो यहाँ से ज़रूर जीत दर्ज करें। आइए बात करते हैं अगली हाई प्रोफाइल सीट की, और ये सीट है कुशीनगर की, जहां से कांग्रेस पार्टी से मैदान में है आरपीएन सिंह और विजय दुबे हैं बीजेपी से। लड़ाई दिलचस्प है क्योंकि भाजपा ने यहां से अपने मौजूदा सांसद राजेश पांडे का टिकट काट दिया है और विजय दुबे को उम्मीदवार बताया है। हालांकि 2009 में कांग्रेस की टिकट पर जीतकर मनमोहन सरकार में मंत्री बने आरपीएन सिंह इस बार मैदान में हैं और 2014 की जो तस्वीर थी उसमें आरपीएन सिंह हारे थे और अब इस बार ये भी आपको बता दें कि क्या टक्कर दे पाएंगे बीजेपी को, ये देखना दिलचस्प होगा। आइए अब बात करते हैं अगली सीट की, गाजीपुर। इस पर भी बहुत नजरें हैं क्योंकि यहाँ से मनोज सिन्हा मैदान में हैं और बीएसपी से हैं अफजाल अंसारी। अब देखिए ये सीट इसलिए खास है क्योंकि मनोज सिन्हा अपने विकास कार्यों और प्रधानमंत्री की छवि पर निर्भर हैं, केंद्र में मंत्री भी। तो अंसारी सपा बसपा के सामाजिक संयोजन की वजह से मजबूत दिखाई दे रहे हैं। और उत्तर प्रदेश की लड़ाई इसीलिए दिलचस्प है कि जो भाजपा पिछले चुनाव में तिहत्तर सीटों पर कब्जा जमा पाई थी, इस बार क्या वो उस प्रदर्शन को दोहरा पाने की स्थिति में है, क्योंकि गठबंधन हो गया है एसपी और बीएसपी का, और ये जो गठबंधन है ये किस तरह से वोटों को अपने में समेटेगा बटने से, ये इस बार यूपी की लड़ाई में सबसे अहम है। अंसारी जेल में बंद बाहुबली मुख्तार अंसारी के भाई हैं और अच्छा स्थानीय समर्थन इनके पास है।
चंदौली की सीट की अब बात करते हैं, जहां से बीजेपी से महेंद्र नाथ पांडे मैदान में हैं और शिवकन्या कुशवाहा जेएपी से मैदान में है। भाजपा अध्यक्ष भी हैं महेंद्र नाथ पांडे, लेकिन 2014 जैसी आसान ये राह नहीं है। मनोज सिन्हा की टक्कर जो माफ़ कीजिए, जो महेंद्र नाथ पांडे हैं खबरों में रहते हैं और इनको कमान बीजेपी ने अपनी दी है, वो अपने आप में वोटों में किस हद तक तब्दील हो पाएगी, इस पर सबकी निगाहें इस बार रहेंगी। आइए बात करते हैं मिर्ज़ापुर सीट की। मिर्ज़ापुर सीट जो कि माँ विंध्यवासिनी का धाम भी है, दूर दूर से लोग यहाँ पर पहुँचते हैं। अपना दल की अनुप्रिया पटेल यहाँ से मैदान में हैं, जो मंत्री भी थी, और रामचरित्र निषाद समाजवादी पार्टी से हैं। अनुप्रिया पटेल अपनी जीत का पूरा दावा कर रही हैं, पूरा भरोसा जता रही हैं कि वोटर्स उन्हें पसंद करेंगे एक बार फिर से। लेकिन यहाँ पर ये भी देखना दिलचस्प है कि जो जातीय समीकरण है जिसकी वजह से ये सीट अनुप्रिया पटेल को दी गई, कुर्मी वोट बैंक जिसको रिप्रेजेंट करती हैं अनुप्रिया, अच्छी खासी संख्या है। हालांकि अपना दल के एक अलग गुट ने कांग्रेस को अपना समर्थन दिया और इस गुट की अगुवाई करती हैं अनुप्रिया पटेल की मां। तो वहीं कांग्रेस को सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी का भी समर्थन हासिल है, जिसकी अगुवाई पूर्व मंत्री ओम प्रकाश राजभर करते रहे हैं और कैसे बीजेपी के को उन्होंने एक अच्छा खासा सरदर्द दिया हुआ था, वो आपने खबरों में देखा ही होगा। तो ये तो बात थी उत्तर प्रदेश की। अब हम बात करते हैं उस राज्य की जो पिछले चार दिन से जबरदस्त सुर्खियों में है, बात पश्चिम बंगाल की। आपने देखा होगा कि कैसे चुनाव आयोग ने भारत के इस इतिहास में स्वतंत्रता के बाद से ही जब जब लोकसभा चुनाव हुए, पहली बार ऐसा हुआ कि चुनाव प्रचार को एक दिन पहले ही खत्म कर दिया गया हो राज्य की स्थिति को देखते हुए। और इसको लेकर आरोप टीएमसी और बाकी दल बीजेपी पर लगाते रहे कि उन्होंने उनके दबाव में चुनाव आयोग ने ये कदम उठाया। प्रधानमंत्री मोदी और ममता बनर्जी जो कि राज्य की मुख्यमंत्री हैं, उनके बीच में जिस तरह की वाक युद्ध होता रहा, सीधे सीधे ममता बनर्जी अमित शाह और प्रधानमंत्री को रैली से गुंडे बोल रही हैं, तो प्रधानमंत्री और अमित शाह ये कह रहे हैं कि ममता बनर्जी की तानाशाही चल रही है। इन सब के बीच कोलकाता, जहां से टीएमसी का उदय हुआ, वो इलाका इस बार दांव पर है। लिहाजा ये जो अंतिम चरण की वोटिंग थी, इसमें लड़ाई और ज़्यादा प्रखर होती चली गई। तो जब हम दमदम सीट की बात कर रहे हैं तो सौगत राय यहाँ से टीएमसी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं और नेपाल देव भट्टाचार्य सीपीएम से हैं। पश्चिम बंगाल के लिहाज से बीजेपी के लिए ये बहुत अहम है और यही वजह है कि बीजेपी ने इन सीटों पर सबसे ज़्यादा जोर भी लगाया है। 2021 में बंगाल में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा यहाँ पर दरअसल अपनी पूरी ताकत को समझ लेना चाहती है कि कितने पानी में है। अब आइए रुख करते हैं बिहार का, क्योंकि यहाँ से दो केंद्रीय मंत्रियों की किस्मत इस बार दांव पर है। पहले बात करते हैं पटना साहिब की, क्योंकि यहाँ से बीजेपी से रविशंकर प्रसाद जो कि केंद्र में मंत्री भी हैं वो मैदान में हैं, और कांग्रेस से हैं शत्रुघ्न सिन्हा मैदान में, जो कि इससे पहले बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ते आए। दो बार यहाँ से जब से पटना साहिब लोकसभा सीट अस्तित्व में आई तब से शत्रुघ्न सिन्हा ही यहाँ पर सांसद हैं, लेकिन इस बार बीजेपी में नहीं है, कांग्रेस पार्टी में आ गए हैं। और उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त तरीके से घोषणा भी की थी कि लोकेशन सेम रहेगा, यानी सीट नहीं बदलेगी, पार्टी चाहे कोई भी हो। तो उन्होंने वोटर्स के साथ में अपना एक रिश्ता जताने की ये कोशिश की कि मेरा दल कोई हो, मेरा वोटर मुझसे जुड़ता है और इसीलिए हम पटना साहिब से ही चुनाव लड़ेंगे। लेकिन अब जब शत्रुघ्न सिन्हा के सामने रविशंकर प्रसाद हैं, जो एक तरह से पहली बार लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं, इससे पहले उन्होंने नहीं लड़ा लोकसभा चुनाव, तो कैसे ये टक्कर होगी और कौन इस सीट को निकाल ले जाएगा, इंतजार इसके लिए तेईस मई का रहेगा। आइए अब बात करते हैं पाटलिपुत्र की, और रामकृपाल यादव यहाँ से बीजेपी के टिकट पर हैं, जो कि सिटिंग एमपी भी हैं, और मीसा भारती आरजेडी से हैं। रामकृपाल यादव भी यहाँ पर, आप ये समझ लीजिए कि पहले क्योंकि यादव परिवार का हिस्सा है, लालू यादव परिवार का, लेकिन भतीजी के साथ में उनकी टक्कर है। 2014 में भी यही स्थिति थी जब मीसा भारती को हराकर वो संसद पहुंचे और एक बार फिर वही लड़ाई मैदान में है। मीसा भारती के लिए राबड़ी देवी प्रचार कर रही हैं और झोली फैलाकर उनके लिए वोट मांग रही हैं, जबकि लालू यादव जेल में हैं। तो इसलिए परिवार के लिहाज से ये साख का सवाल पाटलिपुत्र सीट इस बार है। आइए अब बात करते हैं आरा की, जहां से एक बार फिर बीजेपी के कद्दावर नेता आर के सिंह मैदान में हैं और सीपीआई के राजू यादव यहां से मैदान में हैं। राजू यादव का सीधा सामना मौजूदा सांसद राजकुमार सिंह से है। पूर्व केंद्रीय गृह सचिव ऊर्जा क्षेत्र में अपने कार्य और प्रधानमंत्री मोदी की छवि पर ये निर्भर कर रहे हैं। लेकिन ये भी इसके मद्देनज़र इंपॉर्टेंट है कि इस बार स्थानीय मुद्दे हाशिए पर हैं, क्योंकि ये चुनाव केंद्र की सत्ता के लिए और वोटर इस बात को बखूबी समझ रहा है। अगली सीट बक्सर, और यहां से भी केंद्रीय मंत्री मैदान में है अश्विनी चौबे, <coughs> माफ कीजिए, बीजेपी के टिकट पर, और आरजेडी से जगदानंद सिंह हैं। बक्सर में भाजपा के अश्विनी चौबे और राजद के जगदानंद सिंह का मुकाबला है। अपने बयानों से सुर्खियों में रहने वाले अश्विनी चौबे को जनता कितना चाहती है, इसका पता चलेगा आपको तेईस मई को। आइए अब रुख करते हैं सासाराम सीट का, जहां से लोकसभा की स्पीकर, पहली महिला स्पीकर रही मीरा कुमार मैदान में हैं और बीजेपी से छेदी पासवान यहां पर मैदान में। लड़ाई सीधी है, लेकिन जो राजनीतिक विश्लेषक हैं वो ये मानते हैं कि बेशक छेदी पासवान जमीन पर ज्यादा मजबूत दिखाई देते हैं, लेकिन मीरा कुमार भी उन्हें जबरदस्त टक्कर देती हुई दिखाई देती हैं। कांग्रेस पार्टी का बड़ा दलित चेहरा है मीरा कुमार और आ, हमेशा हाई प्रोफाइल कद उनका राजनीति में रहा, लेकिन वोटर के मन को किस तरह से प्रभावित कर पाती हैं, वोट कितने हासिल कर पाती हैं, इंतजार रहेगा।
आइए बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की। अंतिम दौर में हिमाचल प्रदेश की सभी सीटों पर आज वोटिंग हो रही है और हमीरपुर यहाँ की हाई प्रोफाइल सीट इसलिए भी क्योंकि अनुराग ठाकुर यहाँ से बीजेपी के उम्मीदवार हैं और रामलाल ठाकुर कांग्रेस पार्टी के टिकट पर। बीजेपी की तरफ से तीन बार सांसद रह चुके हैं अनुराग ठाकुर और इसीलिए इसे हाई प्रोफाइल माना जा रहा है, जबकि कांग्रेस की तरफ से तीन बार हारने वाले रामलाल ठाकुर सामने हैं और उन्हीं पर एक बार फिर से कांग्रेस पार्टी ने दाव लगाया है। अनुराग ठाकुर को बीजेपी हिमाचल में अपने भविष्य के तौर पर भी देखती है। हालांकि अभी तो वो सांसद का चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन राज्य में भविष्य में मुख्यमंत्री पद का चेहरा भी हो सकते हैं, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। आइए अब रुख करते हैं झारखंड का, जहां से दुमका से शिबू सोरेन और बीजेपी से जेएमएम के टिकट पर शिबू सोरेन है और बीजेपी से सुनील सोरेन मैदान में है। पिछले चुनाव में संताल परगना ने ही झारखंड में बीजेपी का विजय रथ रोका था और पूरे प्रदेश में विजयी पताका फहराने वाले बीजेपी को दुमका में हार का सामना करना पड़ा था। हालांकि फिर हाल के वर्षों में सरकार की विकास योजनाओं ने यहाँ पर बीजेपी ने पैठ बनाई है, तो देखना होगा कि राज्य सरकार ने जो परफॉर्म किया है उसकी वजह से लोकसभा चुनाव में झारखंड से कितना फायदा बीजेपी को मिलता है। आइए अब रुख करते हैं मध्य प्रदेश का, जहां पर आज आठ सीटों पर वोटिंग हो रही है और यहां की जो हाई प्रोफाइल सीटें हैं उसमें मंदसौर, रतलाम, इसके अलावा उज्जैन, इंदौर, ये यहाँ की हाई प्रोफाइल सीटें इस बार हैं। मंदसौर इसलिए भी इंपॉर्टेंट जाती है कि किसान आंदोलन का केंद्र ये रहा और ठीक जब मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुए उससे पहले मंदसौर में जो आंदोलन हुआ, सीधे सीधे ये माना जा रहा था कि ये आंदोलन बीजेपी की स्थिति को राज्य में बिगाड़ सकता है। बीजेपी ने सरकार खोई, कांग्रेस पार्टी ने मध्य प्रदेश में सरकार बनाई और अब मंदसौर में मुकाबला एक बार फिर से 2014 में जिन दो के बीच था उन्हीं के बीच में इस बार भी है। कांग्रेस पार्टी से मीनाक्षी नटराजन है और बीजेपी से सुधीर गुप्ता जो कि सिटिंग एमपी हैं। लेकिन 2014 में सुधीर गुप्ता ने मीनाक्षी नटराजन को तीन लाख मतों से जो है वो हराया था। इस बार क्या यही प्रदर्शन दोहराते हैं, ये देखना होगा। बात करते हैं रतलाम और झाबुआ की, जहां से कांतिलाल भूरिया कांग्रेस पार्टी से और गुमान सिंह बीजेपी से मैदान में हैं। दरअसल मध्य प्रदेश के रतलाम झाबुआ सीट में बीजेपी के उम्मीदवार जीएस डामोर ने विधानसभा चुनाव में विक्रांत भूरिया को हराया और लोकसभा चुनाव में अब पूर्व केंद्रीय मंत्री कांतिलाल भूरिया की चुनौती है। डामोर ने झाबुआ विधानसभा सीट पर विक्रांत भूरिया को दस हजार मतों से हराया। गुजरात की सीमा से सटी आदिवासी बहुल सीट कांग्रेस का गढ़ भी मानी जाती रही है। आइए अब रुख करते हैं पंजाब का, क्योंकि पंजाब की सभी तेरह सीटों पर आज वोटिंग हो रही है। राज्य में कांग्रेस की सरकार है और देखना यह दिलचस्प होगा कि राज्य में सरकार होने का फायदा क्या केंद्र में कांग्रेस पार्टी को पंजाब से मिलता है और मिलता है तो किस हद तक मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं गुरदासपुर की, जहां से बीजेपी ने स्टार पावर दिखाते हुए सनी देओल को मैदान में उतारा है, जो उनके लिए कैंपेनिंग भी बाकी सीटों पर करते रहे हैं। तो कांग्रेस पार्टी से सुनील जाखड़, जो कि प्रदेश अध्यक्ष भी हैं, वो मैदान में हैं। सुनील जाखड़ दरअसल जब विनोद खन्ना जो कि सिटिंग एमपी थे, जब उनकी मृत्यु हुई तो सुनील जाखड़ उपचुनाव में जीते। अब सीट कांग्रेस के पास है, लेकिन सनी देओल जिस तरह से प्रचार में दिखाई दे रहे हैं और जो समर्थन उन्हें महिलाओं की तरफ से, यूथ की तरफ से मिल रहा है, तो क्या वो सुनील जाखड़ से ये सीट कब्जाने में कामयाब रहते हैं, इस पर नजर रहेगी। अब आइए बात करते हैं अमृतसर की, जहां से बीजेपी के दिग्गज नेता हरदीप सिंह पुरी, जो कि मंत्री भी हैं, वो मैदान में हैं और कांग्रेस पार्टी से हैं गुरजीत सिंह इस बार मैदान में। कैप्टन अमरिंदर सिंह, जिन्होंने 2014 में भाजपा के अरुण जेटली को हराया था, वो इस बार पुरी को हराने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे। वहीं पुरी उन्नीस सौ चौरासी में सिख विरोधी दंगों के विरोध में सैम पित्रोदा के हुआ तो हुआ बयान को लेकर कांग्रेस पर जमकर निशाना साध रहे हैं और ये एक ऐसा बयान था सैम पित्रोदा का जो कांग्रेस पार्टी के लिए सेल्फ गोल कहा जा रहा है, क्योंकि आ, सिख वोटर्स को ये सेंटिमेंट, उनके सेंटिमेंट्स को ज़रूर प्रभावित करने वाला बयान है। असंवेदनशील बयान कहते हुए प्रोटेस्ट भी हुए हैं वहाँ पर। आनंदपुर साहिब भी हाई प्रोफाइल सीट, क्योंकि कांग्रेस से यहाँ पर पूर्व मंत्री रहे और दिग्गज नेता कांग्रेस पार्टी के मनीष तिवारी मैदान में हैं, तो अकाली दल से प्रेम सिंह हैं। इसके अलावा आइए बात करें अगर फिरोजपुर सीट की, तो सुखबीर सिंह बादल अकाली दल से मैदान में हैं और शेर सिंह कांग्रेस पार्टी से। सुखबीर सिंह बादल मैदान में हैं, लेकिन इस बार ऐसा लग रहा है कि उनके लिए चुनौती यहाँ पर बड़ी हो सकती है। हालांकि गठबंधन को देखते हुए सपोर्ट बड़ा है और जो पोस्टर्स वहाँ पर लग रहे हैं उसमें प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा भी दिखाई दे रहा है, यानी वोटिंग जब प्रधानमंत्री के नाम पर हो रही है तो ऐसे में बीजेपी और अकाली गठबंधन कितना यहाँ पर मजबूती से वोट बैंक को पकड़ पाता है, ये देखना दिलचस्प होगा। भटिंडा भी इस बार दिलचस्प हो रही है। बादलों का गढ़ दरअसल ये इलाका है फिरोजपुर, जहाँ से सुखबीर सिंह बादल हैं, और भटिंडा जहाँ से हम हरसिमरत कौर बादल हैं, केंद्र में मंत्री भी हैं, और अमरिंदर सिंह राजा कांग्रेस पार्टी से मैदान में हैं। लेकिन जब पिछला चुनाव हुआ था 2014 का, मोदी लहर के बावजूद हरसिमरत कौर बहुत ही कम मार्जिन से जीत दर्ज कर पाई थी, शायद 19,000 के आसपास ही उनको वोट्स मिले थे। तो ऐसे में बहुत कम मार्जिन है ये, तो ये देखना दिलचस्प होगा कि जीत का ये फासला, क्योंकि गढ़ तो ये बादल परिवार का है, तो ऐसे में क्या अपने गढ़ को बचा पाने में हरसिमरत कौर कामयाब हो पाएंगी। संगरूर से भगवंत सिंह मान आम आदमी पार्टी से मैदान में और परमिंदर सिंह अकाली दल से हैं। भगवंत मान को आपने देखा होगा, अपने अनूठे अनूठे तरीके से प्रचार करते हैं वो, कभी आपने उनको बस के ऊपर नाचते देखा होगा, तो जो लोग उनके लिए विरोध कर रहे थे उनके ऊपर गुलाब के फूल फेंकते हुए दिखाई दिए थे। सुर्खियों में रहे, आरोप लगे कि नशे में थे और संसद पहुंच गए, तो ऐसे कई मामलों की वजह से सुर्खियों में रहे, लेकिन जनता के दिल पर क्या राज करते हैं देखना ये होगा। चंडीगढ़ से सिटिंग एमपी किरण खेर ही मैदान में हैं और उन्हें टक्कर दे रहे हैं कांग्रेस पार्टी से पवन बंसल। लेकिन लोग ये भी कह रहे हैं कि पवन बंसल को लोग वहां पर पसंद करते हैं। किरण खेर सांसद बनने के बाद इलाके में उस तरह से नहीं दिखाई दी जिनकी उम्मीद लोगों को थी, तो ये देखना दिलचस्प होगा कि पवन बंसल जो कि कांग्रेस पार्टी में सीनियर लीडर रहे हैं, मंत्री भी रहे हैं, तो ऐसे में क्या उनके काम और उनकी प्रतिष्ठा किरण खेर की मौजूदगी को चुनौती दे पाती है। तो ये तमाम हाई प्रोफाइल सीटों का हाल हमने आपको बताया, लेकिन नतीजे क्या होंगे 23 मई को मालूम चलेंगे। लेकिन उससे पहले आज शाम चार बजे से आज तक पर एग्जिट पोल चलेगा और उसी एग्जिट पोल का लाइव कवरेज आपको News तक पर भी मिलता रहेगा। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और ज़रूर देखिए कि 23 मई की संभावित पिक्चर एग्जिट पोल में क्या उभर कर आ रही है। फिलहाल।